दोस्तों, आज हम करेंगे SSC CGL 2022 pre 1st December के second shift के वोकैब। फर्स्ट शिफ्ट के वोकैब मैं आपको ऑलरेडी करा चुकी हूँ, लिंक मैं शेयर कर दूँगी, जिसने नहीं देखा है वो देख सकता है। तो सबसे पहला वर्ड हमारा है ट्रिवियल, मतलब कि जिसकी कोई ज़्यादा वैल्यू नहीं है, ऐसे ही है, तुच्छ है। आ, मतलब इसको देखो कि भाई इस चीज़ की ना कोई वैल्यू नहीं है, इसको मैं ऐसे ट्राई कर लेते हैं, ख़राब हो गई तो कोई नुकसान तो होगा नहीं, तो ट्राई से ट्रिवियल। अंडर रेटेड, कम आंकना किसी चीज़ को, ज़्यादा उसकी कदर ना करना, तो ये तो बहुत ईजी है। देखो अंडर मतलब कम, रेटेड मतलब उसको रेट कम किया। कॉम्पिटेंट, वो आदमी बहुत ज़्यादा सक्षम है, कॉम्पिटेंट है, तो उसे कॉम्पिटिशन में जाना चाहिए, तो कॉम्पिटिशन से कॉम्पिटेंट। इंसाइटफुल, इंसाइटफुल होता है जिसमें बहुत अच्छी समझ होती है, व्यवहारिक मतलब प्रैक्टिकल समझ होती है जिसमें। तो देखो साइट, साइट नज़र से रिलेटेड है कि वो इंसान अपनी नज़र से हर चीज़ देख समझ के ही डिसीजन लेता है, वो इंसाइटफुल है। एमिनेंट मतलब बहुत फेमस है, विख्यात है। तो देखो एमिनेंट को एमी से भी कर सकते हैं, एमी नाम की कोई लड़की है वो बहुत फेमस है। या फिर एनर्जी, ई एन ई आर, तो ई एन ई आर है इसमें भी कि जिसमें एनर्जी बहुत ज़्यादा होती है वो बहुत ज़्यादा फेमस हो जाता है। ग्रेटिस मतलब कोई चीज़ मुफ्त में मिलना, कोई चार्ज ना लगना, तो जो आदमी हमें कोई चीज़ फ्री में दे देता है वो ग्रेट होता है, तो ग्रेट से ग्रेटिस कर सकते हैं। ग्राफ्ट, ग्राफ्ट से मतलब होता है कलम लगाना, जैसे ये गुलाब का पौधा होता है तो उसकी कलम लगा के हम कलम लेके दूसरा पौधा लगा लेते हैं, तो ग्राफ्ट होता है। I think ये बहुत ईजी वर्ड है, ये तो आपने छोटी क्लासेस में भी पढ़ा होगा। और गॉरमेट मतलब पेटू जो बहुत ज़्यादा खाता है, तो देखो ये प्लीज़ ये एक ट्रिक है, कोई बुरा मत मानना, ये गौरव, गौरव से रिलेट कर सकते हैं कि अगर किसी का नाम गौरव है तो प्लीज़ बुरा मत मानना, ये सिर्फ एक फ़नी ट्रिक्स है, ये कोई ऐसा कुछ इनके पीछे कोई इंटेंशन नहीं है कि वो बहुत ज़्यादा खाता है, बहुत पेटू है। तो गौरव जैसे ही आपके दिमाग में गौर गौरव आएगा तो आपको ये लाइन याद आ जाएगी कि हमने ये लाइन सुनी थी। बाकी देखो ये गैस्ट्रोनॉम होता है, वो भी बहुत खाता है, जो मतलब शौकीन होता है खाने का, उसे सारी समझ होती है कि भाई इसमें ये मसाला डलेगा, ये डलेगा। तो गैस कब बनती है, जब हम बहुत उल्टा सीधा खा लेते हैं, तो देखो गैस खाने से रिलेटेड हो गया तो गैस्ट्रोनॉम याद आ जाएगा, और गैस्ट्रो से आपको गवर्नमेंट याद आ जाएगा, G for gastronome, G for gourmet. Gracious, gracious होता है मतलब बहुत ही हम्बल है, बहुत अच्छे से बात कर रहा है, बहुत ग्रेस है। तो हम किससे बात करना पसंद करते हैं, जिसमें जो बहुत हम्बल होता है, हम्बल मतलब उसमें बहुत ज़्यादा ग्रेस है, तो ग्रेशियस बहुत विनीत, बहुत अच्छा। स्लीक, चिकना, अरे वो लीक हो जाता है बार बार क्योंकि वो स्लीक है, बहुत चिकना है, बहुत स्मूथ है। स्पोरेडिक मतलब, स्पोरेडिक मतलब जो इधर उधर फैला हुआ होता है, ओकेजनल मतलब थोड़ा सा, फिर उसके बाद थोड़ा सा, कभी कभी मतलब छितराया हुआ मतलब फैला हुआ, छिटपुट थोड़ा थोड़ा। तो देखो रेडिक, रेडिकल, और जो रेडिएशंस होती हैं वो कैसे होती हैं, वो एक चारों तरफ फैल जाती हैं ना, तो यहाँ से रेडिक से स्पोरेडिक वर्ड आप याद कर सकते हैं। Scattered, S for scattered, S for sporadic. In weal and woe, ये एक ईडियम है, इसका आप लोग आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे, ये आप लोगों के लिए एक टास्क है।
ड्रेरी, ड्रेरी का मतलब होता है सुनसान। देखो ड्रेरी में डर वर्ड आ रहा है, डर, तो सुनसान जगह पे जाते हैं तो हमें डर ही लगता है। सुनसान से मतलब है कि वो बहुत डल है, कोई ब्लीक एकदम, मतलब बेरंग है बिल्कुल। सेवी, सेवी मतलब समझ बूझ, मतलब कि दिमाग, श्रूडनेस का मतलब होता है चालू, मतलब कि, कि हर चीज़ का दिमाग है उसमें, सेवी है। तो सेवी कोई इंसान को रिलेट करके कर सकते हैं हम कि सेवी बहुत ज़्यादा समझ बूझ वाली है, ठीक है। और बाकी कोई ट्रिक आप लोगों के दिमाग में क्लिक कर रही है इसके लिए तो आप लोग कमेंट कर देना। बाकी सेवी, सेवी बहुत समझ बूझ वाली है, सेवी बहुत समझ बूझ वाली है। तो ये दो तीन बार आपने सुन लिया, आपको आप याद आ ही जाएगा ये, ठीक है। दोस्तों देखो ये मुश्किल से चार मिनट की वीडियो बनी है। अगर आप इसको वन पॉइंट फाइव स्पीड पे देखते हैं तो मुश्किल से आपके ढाई मिनट लगते हैं। अगर ढाई मिनट में आपके दस से बारह अच्छे वोकैब आपको लर्न हो रहे हैं तो I think आपको ये करने चाहिए। और बाकी दोस्तों प्लीज़ अगर आपको ये अच्छा लग रहा है और आप चाहते हो कि मैं इस सीरीज़ को आगे कंटिन्यू करूँ तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर आप पहली बार देख रहे हैं, ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिले, मुझे लगे कि हाँ भाई लोगों को फ़ायदा हो रहा है, लोग अप्रिशिएट कर रहे हैं मेरे इस काम को, ताकि मैं दोबारा से मतलब ताकि मैं और भी अच्छे एफर्ट्स लगा के ये सीरीज़ कंटिन्यू करूँ। एक बार फटाक से रिवाइज़ कर लेते हैं। ट्रिवियल ट्राई कर लेते हैं, कुछ नुकसान नहीं होगा क्योंकि वो ट्रिवियल है, तुच्छ है। अंडर रेटेड, अंडर रेट मतलब कम आका उसको। कॉम्पिटेंट, कॉम्पिटिशन में जाना चाहिए क्योंकि कॉम्पिटेंट है। इंसाइटफुल, साइट, अरे हर चीज़ को अपनी नज़र से देख परख के करेगा, व्यवहारिक है, इंसाइटफुल है। एमिनेंट, एमी बहुत विख्यात है, एमिनेंट है, और जिसमें एनर्जी होगी वो एमिनेंट होगा। ग्रेटिस, वो बहुत ग्रेट है क्योंकि वो हर चीज़ फ्री में दे देता है, ग्रेटिस। ग्राफ्ट, कलम लगाना, ग्राफ्टेशन, ये तो बहुत ईजी होता है। गवर्नमेंट, गवर्नमेंट गौरव बहुत गवर्नमेंट है। ग्रेशियस, भाई उसमें बहुत ग्रेस है क्योंकि वो ग्रेशियस है, बहुत विनीत है, बहुत हम्बल है। स्लीक, अरे वो इतना इतना ज़्यादा लीक हो गया कि वो स्लीक हो गया बिल्कुल, वो पानी फैल गया, एकदम चिकना हो गया, वहाँ पे लीक हो गया। स्पोरेडिक, अरे रेडिएशन चारों तरफ फैल जाती है और वो स्पोरेडिक, एक तरीके से वो स्पोरेडिक होती है। ड्रेरी, डर लगता है सुनसान जगह पे, ड्रेरी जगहों पे। सेवी बहुत समझ बूझ वाली है, देखो स स समझ, स से सेवी, तो ये इस तरीके से आप इसको रिलेट कर सकते हैं। ओके दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, थर्ड शिफ्ट के वोकैब के साथ।